यहाँ पर अलग हो रखा है ये। ये वाला फ्रूट्स कौन सा होगा कमेंट में ज़रूर बताना। इनका सीन चेक करिए फ्रेंड, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा, बिल्कुल इतना घना कोहरा छाया हुआ है।
बाकी मौसम तो बेईमान हो ही रखा है, वो तो दिखा ही चुका हूँ आप लोगों को, पता नहीं किसी समय भी बारिश शुरू हो सकती है। तो हेलो जी, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, राम राम एंड की हालचाल। उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। मैं आपका अपना दोस्त, आपका अपना भाई पहाड़ों से, आप तो जानते ही हैं मेरा घर है पहाड़ों पे, उत्तराखंड की एक खूबसूरत सी घाटी है मुक्तेश्वर, तो मेरा गांव है मुक्तेश्वर में। तो दोस्तों अपने गांव, अपनी देवभूमि से एक और नए ब्लॉग में आप, आपका स्वागत करता हूं। इस समय ना ब्लॉग की शुरुआत हो रही है करीब ग्यारह बजे से। तो सबसे पहले तो आप लोगों को आज का मौसम शेयर करता हूँ, किस प्रकार का मुक्तेश्वर घाटी का आज का मौसम है। तो एक बार मौसम और नज़ारे चेक ज़रूर कर लीजिए।
तो दोस्तों कुछ ऐसा मौसम है आज मुक्तेश्वर घाटी का, कोहरा लगा हुआ है सुबह से, अभी तो बारिश नहीं हो रही है, कभी भी बारिश शुरू हो सकती है।
तो दोस्तों कैसा लगा मौसम कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। और इस खूबसूरत से मौसम के साथ अपने दिन की शुरुआत ही करते हैं। अपनी पहाड़ी जो Lifestyle है, आजकल पहाड़ों पर बहुत काम हो रहे हैं, ख़ासतौर पे हमारे मुक्तेश्वर क्षेत्र में आजकल बहुत काम होते हैं। तो अपने दिन की शुरुआत करते हैं और अपने जो भी छोटे मोटे काम हैं उनको शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों मैं मैं जा रहा हूँ अब खेतों की तरफ को, क्योंकि जैसा मैं रोज़ बताता हूँ आजकल आपको कि पहाड़ों पर आजकल बहुत काम हो रहे हैं। सब जगह अलग अलग दिनचर्या होती है पहाड़ों में। इतना बड़ा उत्तराखंड है, कुमाऊँ बेल्ट अलग है, गढ़वाल बेल्ट अलग है, अलग अलग गांव हैं, अलग अलग ज़िले हैं, तो सब जगह अलग अलग काम होते हैं। और हमारे यहाँ तो ख़ास तौर पे आजकल खेती बाड़ी से रिलेटिव इतने सारे काम हो रहे हैं ना, मैं बता नहीं सकता। और इतनी बड़ी प्रॉपर्टी है हम लोगों की, एक भाई है करने वाला और थोड़ा बहुत मैं करता हूँ, बाकी मम्मी पापा हैं। अगर घर पे भी काम ना करें तो खाली ऐसे ही जो खेती बाड़ी है अपनी बंजर पड़ी रहेगी, क्योंकि इस तरफ को ना पलायन होता है ना ऐसा कुछ होता है। तो सारे लोग ना इस तरफ को जेंट्स लोग ज़्यादा रहते हैं हमारे तरफ को, जो अपने घरों पे इस प्रकार के काम करते हैं। तो काम कोई भी हो, छोटा हो बड़ा हो, काम सब एक से ही होते हैं। तो मैं जो काम करने के लिए जा रहा हूँ अभी खेतों पे, वो आपके साथ शेयर करूँगा।
दोस्तों ये हमारा रास्ता है नीचे खेतों की तरफ जाने के लिए, और इस रास्ते के बगल में पेड़ है नाशपाती का, जिसपे बहुत सारी नाशपातियाँ लदी पड़ी हैं, देख रहे हो।
तो मेरा काम ये है ना, जो ये सारी नाशपातियाँ लदी पड़ी हैं इनको तोड़ लेता हूँ, क्योंकि जब खेतों से हम घास वास लेके आते हैं तभी दिक्कत करती है नाशपाती, कितनी तो घास से टकरा जाती है, गिर जाती है, सड़ जाती है। तो जितने जितने हमारे रास्ते के बीच नाशपातियाँ आ रही ना, तो इनको तोड़ना है मैंने।
बाकी जो ये वाली नाशपाती है ना, ये कुछ अलग प्रकार की नाशपाती है। दो तीन प्रकार की नाशपातियाँ होती है हमारे मुक्तेश्वर क्षेत्र यानी पहाड़ों पे।
तो फ्रेंड कुछ ऐसा सीन है जैसा मैंने आप लोगों को बताया, तो मैं लगता हूँ अपने काम पे। और एक चीज़, ये काम हम लोग को पहाड़ों पर करने ही होते हैं, अगर हम नहीं करेंगे तो दूसरा कौन करेगा, क्योंकि इसी से हमारी गुजर बसर सब कुछ हो जाती है। अगर हम अच्छे से मेहनत करें ना तो घर पे ही बहुत कुछ हो जाता है, तो बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसीलिए मैं भी थोड़ा बहुत घर पे ही लगा रहता हूँ। बाकी आप लोगों के लिए जो हमारी Lifestyle है, जै-, जैसे हमारी दिनचर्या है, आसपास के गाँव में कभी घूमना हो तो वो सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। पूरे दिन इतने काम करना, करना और साथ ही आप लोगों के लिए ब्लॉग शूट करना, हमारे पहाड़ों में कैसी Lifestyle हो रही है, क्या चीज़ें हम लोग कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। बाहर तो जा नहीं सकते, अगर मैं भी बाहर चले जाऊँ तो अकेला भाई इतनी बड़ी प्रॉपर्टी को संभाल नहीं सकता, खेत बंजर के बंजर ही रह जाएंगे। बाकी हमारी धरती माता है, बहुत कुछ हमें यहाँ पे देती है। मुक्तेश्वर एक ऐसा क्षेत्र है ना जहाँ से पलायन एक परसेंट भी नहीं होगा। अगर मैं बात करूँ तो एक परसेंट का भी पलायन नहीं होगा, सारे लोग घर ही पे रहते हैं। यहाँ पे पाँच सात महीने दबा के खेती बाड़ी होती है। और मैंने भी यही सोच लिया है, क्योंकि दो साल मैंने दिल्ली में जो जॉब करी, दो तीन साल लेबर ही कर रखी है। और जब से यूट्यूब अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया है ना, तब से घर ही में हैं, छोटे मोटे काम इधर उधर कर लेते हैं। बाकी घर पे ही भाई लोगों का साथ, मम्मी लोगों का साथ देना है, क्योंकि मम्मी पापा भी अब बूढ़े हो चले हैं, कब तक वो खेती बाड़ी कर सकते हैं। बाकी मेरा भी यही सोचना है, घर ही पे हैं, मेहनत करेंगे जितना हो सके, क्योंकि खाने लायक तो हमारे घर ही पे हो जाता है, इतनी पैदावार तो घर ही पे हो जाती है फसलों की। बाकी आउटसाइड अपना जो ये काम चल रहा है, अपना जो शौक़ है यूट्यूब का, वो भी मैं धीरे धीरे पूरा कर रहा हूँ। और आप लोगों से अपील करता हूँ, प्लीज़ आप सपोर्ट ज़रूर करिए अपने भा-, पहाड़ी भाई को और साथ ज़रूर दीजिए, ताकि हम भी धीरे धीरे ग्रो कर सकें और सब कुछ ना जो स्थितियाँ हैं नॉर्मल सी हो सकें। तो यही सीन है, दिन भर काम भी होता है और दिन भर आप लोगों के लिए ब्लॉग भी शूट होता है। बाकी आप अपना प्यार और सपोर्ट ज़रूर दीजिएगा।
तो चलिए मैं इस पूरे एरिया की नाशपाती को तोड़ रहा हूँ और जो ये नीचे जाने वाला रास्ता है इसके बीच में जो नाशपाती आ रही है ना, इन सभी नाशपातियों को कट-, कट्टे में तोड़ के लेके चलता हूँ घर को।
बाकी मौसम तो बेईमान हो ही रखा है, वो तो दिखा ही चुका हूँ आप लोगों को, पता नहीं किसी समय भी बारिश शुरू हो सकती है।
यहाँ पर अलग हो रखा है और इस वाले पेड़ की नाशपाती बहुत ग्रीन हो रखी है। फलों को खाने के लिए ना आसपास पक्षी भी बहुत आ रखे हैं।
तो ना मैं भी अपने काम में लगा ही हुआ हूँ। एक कट्टा तैयार हो जाता है मेरा, जो मैं नाशपाती तोड़ा था। पूरे पेड़ की तो नहीं तोड़ रहे हैं, जो जो ये रास्ते में आ रहे हैं ना, जैसे हम घास वास लाते हैं तो उस समय दिक्कत होती है, गिर जाती हैं, तो जो जो रास्ते में आ रही है उन्हीं को तोड़ा जा रहा है सिर्फ।
तो फाइनली दोस्तों, जो आज का नाशपाती तोड़ने का कार्यक्रम था वो कंप्लीट हो चुका है। समय हो रहा है करीब साढ़े बारह बजे का और इस समय ना मौसम काफ़ी बढ़िया हो चुका है। जो आगे तक वैलियाँ ढकी हुई थी कोहरे से, अब थोड़ा सा व्यू बढ़िया सा देखने को मिल रहा है। तो मैं एक बार व्यू चेक कराता हूँ आपको और बताना कि कमेंट में कैसा लगा।
तो दोस्तों ये है मौसम इस समय का। सबसे दूर जो एरिया है वो है धानाचुली, जहाँ अभी भी हल्का हल्का कोहरा छाया हुआ है। बाकी आसपास का माहौल देख सकते हैं आप। बाकी यहाँ से लेके नीचे तक पूरी हमारी खेती बाड़ी है।
जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, हम लोग हैं पहाड़ के, तो पहाड़ में ना ये काम करने ही होते हैं। अगर हम लोग ना करें तो खेती बाड़ी ऐसे ही बंजर हो जाएगी। आजकल बारिशों में तो ऐसा हो जाता है ना, चार चार पाँच पाँच महीने तक एक दूसरे से मुलाकात करनी गांव में मुश्किल हो जाती है, क्योंकि सब लोग अपने अपने कामों में व्यस्त हैं। तो फ़िलहाल मेरा नाशपाती तोड़ने का कार्यक्रम तो कंप्लीट हो चुका है और अब जा रहा हूँ मैं खेत की तरफ। खेत पे मम्मी पापा भी गए हुए हैं, तो मम्मी ने थोड़ी घास बना रखी होगी जिसको लेके आऊँगा मैं घर पे।
तो चलते हैं, आजकल ना घास ही घास हो जाती है। बाकी इस पेड़ को चेक करिए फ्रेंड, कितनी नाशपाती झूली हुई है इस पर देख रहा हूँ। और यहाँ पर हो रखा है गेंदा, ये है अभी तो गेंदे का पौधा बोलूँगा मैं इसको, कुछ समय बाद एक दो महीने बाद इस पर गेंदे के फूल आ जाएंगे, तो काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। और वही दो आड़ू भी दिख गए मेरे को वहाँ पे, लास्ट के आड़ू हैं ये, जो ये बरसातों में होते हैं ना आड़ू, वो वाला आड़ू है, उसको भी चिड़िया ने खा रखा है।
बाकी जो अपना आउट शौक है ये तो यूट्यूब ब्लॉगिंग में करता ही हूँ, डेली कोशिश करता हूँ आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी वीडियो बना के ला सकूँ, ताकि जैसी हमारी दिनचर्या है, जैसी हमारी संघर्षपूर्ण लाइफ है ना, वो दुनिया को देखने को मिले और लोगों की क्या प्रतिक्रियाएँ आती हैं, कितना प्यार मिलता है लोगों का। उसी लिए ना मैं ये सब चीज़ें भी करता हूँ अपना साइड से, क्योंकि शौक़ भी है, अच्छा भी लगता है लोगों से जुड़ना। और बाकी तो सब आपके ही सहारे है, आपके ही भरोसे है। सपोर्ट ज़रूर करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। आजकल तो बहुत काम हो रहा है, घरों पर ही हैं, क्योंकि जैसे ये थोड़े बहुत काम हल्के होते हैं ना गाइस, एक दिन घूमने की ट्रिप करेंगे, देखते हैं कहाँ जाया जा सकता है, वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। बट थोड़ा सा ये काम हल्का हो जाए। आजकल मेन हमारा सीज़न है इस बरसात में, कुछ फसलें हमको लगानी हो रही हैं, कुछ फसलें हमको समेटनी हो रही हैं। ऊपर से डेली होती है बारिश, तो बहुत सारी आजकल कठिनाइयाँ भी होती हैं और मेन सीज़न हमारा यही होता है।
तो चलो जी पहुंच जाता हूँ खेत पे, देखता हूँ। बाकी मौसम कितना प्यारा हो चुका है इस समय, देख रहे हो।
तो ना अभी तक इस खेत में मम्मी गोभी की गुड़ाई कर रही थी और अब यहाँ पर सामने में घास बना रही है, तो घास लेके चलता हूँ मैं सीधे घर की तरफ को। मौसम भी डेंजर बना हुआ है, इस गोभी की गुड़ाई हो रही थी। तो दोस्तों इस समय का मौसम चेक कर लीजिए, बारिश शुरू हो गई है, हल्की हल्की बारिश हो रही है। बाकी घाटियों पे ना पूरी तरीके से कोहरा धीरे धीरे आने लगा है। सीन्स देख रहे हो कितनी नमी दिख रही है आजकल पहाड़ों पे।
सो हेलो जी, गुड इवनिंग, नमस्कार। इस समय ना टाइम हो रहा है शाम के करीब साढ़े पाँच बजे का और फिर से ब्लॉग लेके आपके पास हाजिर हूँ। साथ में एप्पल भी चल रहा है बॉस। सीन ये हुआ ना, दिन में खाना खाने के बाद कुछ काम हो नहीं पाया क्योंकि बाहर तो लगातार बारिश हो रही थी, जिस वजह से कोई भी काम करना पॉसिबल था नहीं। तो खाना वाना खाने के बाद मस्त लेटा हुआ था तो मस्त नींद आ गई थी। तो बाकी इस समय भी अगर मौसम की बात करूँ ना तो सीन ये है, मौसम हो रखा है काफ़ी ख़तरनाक सा। सबसे पहले आपको मौसम दिखाता हूँ। पूरी जो घाटियाँ हैं ना कोहरे से ढकी पड़ी हैं, बिल्कुल फुल लेवल। तो सबसे पहले आप देखिए मौसम और फिर बातें करता हूँ आपसे आगे की। तो दोस्तों देखा मौसम किस प्रकार का मौसम हुआ हो रहा है, आप खुद ही अनुमान लगा लेंगे। एकदम ख़तरनाक सा मौसम, कुछ काम हो नहीं सकते ऐसे में। तो मैं सोच रहा हूँ ना एक राउंड में चले जाऊँ कसैलिंग मार्केट, थोड़ा काम भी है और घूम के भी आता हूँ किस प्रकार का माहौल मार्केट साइड बना हुआ है, वो भी आपके साथ शेयर हो जाएगा। इस साल ना फ्रेंड सबसे ज़्यादा बारिशें देखने को मिल रही हैं। लाइक अप्रैल से बारिशें हो रही हैं, अभी तक जून जुलाई अगस्त का महीना चला हुआ है, फिर भी लगातार बारिश हर दूसरे तीसरे ना मस्त बारिश वारिश देखने को मिल जा रही है।
बाकी इस वाले खेत में काफ़ी बढ़िया सी गोभी तैयार हो रही है, हमारे पड़ोसी की है, देख रहे हो आगे तक लगा रखी है पूरी।
अभी ना आधे रास्ते पहुंचा हूं और हल्की हल्की बारिश भी शुरू हो चुकी है। मैं छाता भी नहीं लाया हूं, पता नहीं रिस्क तो नहीं ले लिया मैंने, देखता हूं तेज़ बारिश हो जाएगी तो फिर भीगना पड़ेगा।
फ्रेंड इस तरफ को ना पूरे मस्त जो पीले पीले दिखा रख-, दिखाई दे रहे हैं, ये सब सूरजमुखी के फूल हैं। इनफैक्ट एक यहाँ पर भी है। नीचे तो हो रही है गोभी की फसल, बाकी अगल बगल देखिए कितना प्यारा सीन आ रहा है। बाकी बादल कोहरा तो लगा ही हुआ है घाटियों पर, हवा भी चल रही है।
कुल मिला के ना दोस्तों इतना सुहावना मौसम हो रखा है शाम का। इस समय जो मैं वॉक कर रहा हूँ कसैली मार्केट की तरफ जा रहा हूँ ना, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। हवा भी काफ़ी अच्छी चल रही है, बस रुक रुक के बरसात भी हो जा रही है किसी समय, यही एक प्रॉब्लम है।
फ्रेंड जो अभी आपको एक जंगली फ्रूट दिखाया, आप पहचानते हो उसको, कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। बाकी ये नहीं पहचानते हो तो फिर मैं बता दूंगा। खैर चलिए, बारिश से बचते बचाते फ़िलहाल रोड पर पहुंच गया हूं मैं।
सर अभी हालात भयंकर से हो रखे हैं, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। तो मैं यहाँ से नीचे वाला रास्ता ले लेता हूँ शॉर्टकट, जो कसैली मार्केट को जाता है। कर सीन्स चेक करिए फ्रेंड, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा, बिल्कुल इतना घना कोहरा छाया हुआ है। गाड़ी दिख रही है जो रोड से जा रहा है, ट्रक। बाकी मौसम देखिए कितना ख़तरनाक बना हुआ है, बिल्कुल देख रहे हो। तो फाइनली मैं भी पहुंच चुका हूं कसैलिंग मार्केट में। थोड़ी सी बारिश भी हो रही है और हल्की चहल पहल भी देखने को मिल रही है, क्योंकि आजकल ना अतिक्रमण भी हट रहा है कसैलिंग मार्केट से। जैसे यहाँ पे देखिए, इस दुकान के आगे जो अतिक्रमण था सारा हट चुका है, बहुत एरिया खाली हो चुकी है। सामने का एरिया भी है, जैसे ये देखिए यहाँ पे ये लोग भी ना अपनी दुकान के आगे जो भी इन्होंने अतिक्रमण कर रखा कर रखा था वो सारा हटा रहे हैं, क्योंकि सरकार के नोटिस आ रखे हैं और जितना भी अतिक्रमण कसैलिंग मार्केट में है सब हटाया जाएगा, जिससे थोड़ा बहुत ना चौड़ी एरिया निकल के आएगी।
तो हम लो जी, फाइनल ना शाम का वक्त है, करीब साढ़े छः बज चुके हैं और मैं कसैलिंग मार्केट से निकलने के बाद अब जा रहा हूँ घर की तरफ को। बाकी जो मार्केट पे सीन हो रखा है ना, जिन लोगों ने अतिक्रमण कर रखा है अपनी दुकानों के आगे, जहाँ जहाँ भी पीडब्ल्यूडी का जो एरिया है लोगों ने कब्जा कर रखा है, वो सारा कुछ हट रहा है, गवर्नमेंट के नोटिस आ रखे हैं। तो सभी दुकानदार अपने उन कामों में लगे हुए हैं, जिन्होंने भी अतिक्रमण कर रखा है सब हटा रहे हैं।
कि शाम का मौसम है, आज दिन मौसम कुछ ऐसा ही है। मैं भी चल रहा हूँ इस अपने जो घर को रास्ता जाता है उस रास्ते से। और यहाँ पे ना उस दिन जो मैंने वीडियो में दिखाया बहुत कीचड़ हो रखा था, फिर ये हरीश भाई ने ठीक कर रखा है। यहाँ पे थोड़ा नाली वाली बना रखी है पानी की निकासी के लिए, और साथ में कुछ पत्थर यहाँ पर डाल दिए हैं बड़े बड़े, जिनसे कि आराम से होते हुए ना लोग यहाँ से उस तरफ को चले जा रहे हैं। तो हरीश भाई के इस काम के लिए ना एक लाइक तो बनता है बॉस। पहले ना पूरी पूरी इस एरिया में कीचड़ ही कीचड़ हो रखा था, फिर ये नाली टाइप बना रखी है पानी निकासी के लिए, और आर पार लोग हो जाएं उसके लिए पत्थर रख दिए हैं। सीन चेक करो फ्रेंड, किस प्रकार ना कोहरा जा रहा है, देख रहे हो।
भयंकर पंद्रह तारीख तक का ना मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया हुआ है, जिस वजह से हो रखी हैं छुट्टियाँ। तो देखते हैं इस बार आज़ादी का जो पर्व है पंद्रह अगस्त है, वो किस प्रकार से लोग यहाँ पर सेलिब्रेट करते हैं। आज हो चुकी हैं तेरह तारीख और लगातार बारिश हो रही है इस बीच में।
फ्रेंड ये है आज का फाइनल शाम का नज़ारा। हवा भी चल रही है और इस तरफ को थोड़े बहुत घर दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि इस तरफ कोहरा नहीं है अभी। बाकी इसकी हाइट पे तो कोहरा है और अगल बगल इस तरफ को पूरा कोहरा है।
तो आज की इस खूबसूरत शाम के साथ मैं करता हूँ इस ब्लॉग को एंड। उम्मीद करता हूँ ब्लॉग आप लोगों को पसंद आया होगा। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, ख्याल रखिएगा।